नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। एनसीपी के नेता Nawab Malik को अब लगातार IT और ED का डर सता रहा है। ये उनके ट्वीट में साफ तौर पर दिखाई दे रहा है। कल Nawab Malik की ओर से एक ट्वीट किया गया जिसमें उन्होंने ये लिखा कि मुझे ये जानकारी में आया है कि कुछ सरकारी मेहमान मेरे आवास पर आने वाले हैं। इतना ही नहीं, चाय और कुकीज के साथ उनका तहे दिल से स्वागत करने के लिए मैं तैयार हूं। अगर उन्हें मेरा सही पता ना मिले तो वो मुझे कॉल कर सकते हैं। इस तरीके का Nawab Malik का ट्वीट सामने आया और ये Nawab Malik का पहला ट्वीट नहीं है, बल्कि इससे पहले 10 दिसंबर को भी Nawab Malik ने कुछ ऐसा ही ट्वीट किया था जिसमें उन्होंने ये दावा किया था कि कुछ सरकारी मेहमान जल्द ही उनसे मिलने आने वाले हैं। यानी किस तरीके से अब केंद्रीय जांच एजेंसियों का डर uddhav thackeray सरकार में मंत्री और एनसीपी नेता Nawab Malik को सता रहा है, ये उनके ट्वीट साफ तौर पर बयां कर रहे हैं। हालांकि इसको लेकर अब BJP नेता mohit kamboj ने Nawab Malik पर पलटवार किया है और कहा है कि Nawab Malik अब जेल जाएंगे। इसके साथ साथ आपको ये भी बता दें कि Nawab Malik का ये डर दरअसल इसकी वजह बिल्कुल साफ है। जिस तरीके से Nawab Malik के बेटे फराज Nawab Malik ने यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में 135 करोड़ रुपए का जो फ्रॉड हुआ है, जो घोटाला हुआ है, उसमें वो शामिल हैं। किस तरीके से वो कंपनियों के डायरेक्टर बनकर बैठे हुए थे और उन कंपनियों के जरिए ये फ्रॉड किया गया है, इसका खुलासा भी mohit kamboj की ओर से ही किया गया है। तो जाहिर तौर पर जब Nawab Malik के करीबियों पर ED और IT का शिकंजा कसा जा रहा है, तो अब Nawab Malik को भी ये डर सता रहा है कि केंद्रीय जांच एजेंसी की रडार पर वो और उनका परिवार आ सकता है। यही वजह है कि इस तरीके के ट्वीट लगातार Nawab Malik की ओर से किए जा रहे हैं। और सिर्फ यही ट्वीट नहीं किया गया है, बल्कि इसके साथ-साथ महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री यानी BJP नेता देवेंद्र फडणवीस और BJP नेता किरीट सोमैया पर भी Nawab Malik ने निशाना साधा। और Nawab Malik ने ट्वीट में फडणवीस का नाम लिए बिना ये कहा कि महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री केंद्रीय एजेंसियों को उनके खिलाफ कार्रवाई का निर्देश देने में बहुत रुचि रखते हैं और मेरा सुझाव ये है कि वो स्वयं को ओएसडी के रूप में नियुक्त करें। मलिक ने साथ ही यह भी कहा कि उन्हें मुख्यमंत्री के रूप में ऐसी नियुक्तियों का काफी अनुभव रहा है, किरीट सोमैया को प्रवक्ता नियुक्त किया जाना चाहिए। यानी ये तमाम वो नेता हैं जो Nawab Malik के फर्जीवाड़े की पोल खोल रहे हैं, जो Nawab Malik के भ्रष्टाचार की पोल खोल रहे हैं, जो ये खुलासा कर रहे हैं कि किस तरीके से uddhav thackeray सरकार में Nawab Malik ने मंत्री पद का दुरुपयोग किया है, किस तरीके से वहां इतनी महंगी जमीन जो है कुर्ला में, वो महज कौड़ी के दाम पर Nawab Malik ने दाऊद के गुर्गों से खरीदी है। किस तरीके से यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में ये 135 करोड़ रुपए का फ्रॉड हुआ है, इसमें Nawab Malik के बेटे फराज Nawab Malik जो हैं वो साजिश करता हैं, ये दावा BJP नेता mohit kamboj की ओर से किया गया है। तो ये तमाम खुलासे जो हैं वो BJP की ओर से किए जा रहे हैं और यही वजह है कि इस तरीके की ये बयानबाजी Nawab Malik की ओर से लगातार जारी है। और जिस तरीके से महाराष्ट्र में घोटाले हो रहे हैं, भ्रष्टाचार सामने आ रहे हैं, वसूली के मामले सामने आ रहे हैं, एक के बाद एक तमाम नेता uddhav thackeray सरकार में ED, आईटी और CBI की रडार पर आ रहे हैं। तो ऐसे में अब Nawab Malik का डर जायज है, क्योंकि Nawab Malik ने भी कम घोटाले महाराष्ट्र में नहीं किए हैं। पुणे वक्फ बोर्ड जमीन घोटाला जो कि 900 करोड़ रुपए से ज्यादा का घोटाला है, जिसका खुलासा BJP के एक नेता की ओर से ही प्रेस कॉन्फ्रेंस करके किया गया था और उनकी तरफ से ये बताया गया था कि किस तरीके से पुणे में वक्फ जमीन का ये घोटाला हुआ है, मदरसों और मस्जिदों की भूमि को कब्जाया गया है, तमाम जो अल्पसंख्यक थे उनकी भूमि को हड़पने का काम भी, भी uddhav thackeray सरकार में मंत्री Nawab Malik और उनके तमाम जो अधिकारियों की मिलीभगत है उनके द्वारा किया गया है। अधिकारियों की नियुक्ति अपनी मर्जी से की गई है और उन अधिकारियों के जरिए ये तमाम गबन जो है जमीनों में ये किया गया है। ये तमाम बड़े खुलासे BJP के नेताओं के द्वारा ही महाराष्ट्र में किए जा रहे हैं और BJP नेता किरीट सोमैया लगातार uddhav thackeray सरकार के नेताओं की पोल खोल रहे हैं, फिर चाहे वो शिवसेना के विधायक और सांसद हों या फिर एनसीपी के नेता हों, Congress पार्टी के नेता हों जो फिलहाल महाराष्ट्र में महाविकास अघाड़ी सरकार में हैं, उन तमाम नेताओं की एक एक कर किरीट सोमैया पोल खोल रहे हैं किस तरीके से उन्होंने करोड़ों के घोटाले किए हैं। लंबी चौड़ी फहरिस्त है नामों की uddhav thackeray सरकार में जो लगातार आरोपों में घिरे हुए हैं, फिर चाहे वो शिवसेना की नेता भावना गवली हो या फिर आनंद राव अडसुल हो जो कि सिटी सहकारी बैंक घोटाले में जिनका नाम सामने आया, जो फिलहाल ED के शिकंजे में हैं। इसके अलावा एनसीपी के नेता अजीत पवार जो कि महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री हैं, अनिल देशमुख जो फिलहाल जेल में बंद हैं, 100 करोड़ रुपए हर महीने वसूली का आरोप उन पर लगा है। इसके अलावा अनिल परब जो कि शिवसेना के नेता हैं और ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर हैं महाराष्ट्र में, वो फिलहाल ED के रडार पर हैं। और अब एक एक कर तमाम खुलासे इन तमाम नेताओं के बारे में सामने आ रहे हैं, जहां शिकंजा केंद्रीय जांच एजेंसियों का इन पर कसा जा रहा है और यही डर अब Nawab Malik को भी सता रहा है। यही वजह है कि Nawab Malik के ये ट्वीट लगातार देखने को मिल रहे हैं।
जिसमें वो दावा कर रहे हैं कि सरकारी मेहमान उनके घर पर जल्द ही आने वाले हैं और अगर एड्रेस ना मिले तो ये सरकारी मेहमान मुझे कॉल कर सकते हैं। इस तरीके के ट्वीट वो कर रहे हैं। तो फिलहाल Nawab Malik जहां भी पहुंच रहे हैं वहां पहुंचकर वो सिर्फ और सिर्फ BJP को निशाना साध रहे हैं। सिर्फ और सिर्फ महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस और BJP नेता किरीट सोमैया पर हमलावर नजर आ रहे हैं। Nawab Malik बीड में थे और वहां उन्होंने कहा कि मैं किसी से नहीं डरूंगा, महाराष्ट्र में BJP चोरों का बाजार है। उन्होंने ये भी दावा किया कि किरीट सोमैया उनका बैंड बराती हैं। उन्होंने ये भी कहा कि महाविकास अघाड़ी सरकार पूरे पांच सालों तक चलेगी, लेकिन कैसे महाराष्ट्र में महाविकास अघाड़ी सरकार को ये तमाम नेता पांच साल तक चला पाएंगे, ये सवाल बड़ा बना हुआ है, क्योंकि घोटाले और भ्रष्टाचार uddhav thackeray सरकार के ये बता रहे हैं कि जल्द ही uddhav thackeray की कुर्सी कहीं ना कहीं मुश्किल में पड़ने वाली है, क्योंकि एक एक कर ये तमाम नेता ED और आईटी की रडार पर आ रहे हैं। Nawab Malik एक एक कर ट्वीट कर रहे हैं, तमाम दावे उनकी तरफ से किए जा रहे हैं। Nawab Malik की मुश्किलें लगातार बढ़ रही हैं, क्योंकि एक तरफ वो NCB के Zonal Director Sameer wankhede के मामले में फंसे हुए हैं, वहां एक एक कर उन पर केस दर्ज किए जा रहे हैं, शिकायत उनके खिलाफ दर्ज हो रही है। जिस तरीके से वो Sameer wankhede और उनके परिवार पर तमाम आरोप उनकी तरफ से लगाए गए हैं, तो दूसरी तरफ BJP के तमाम नेता अब Nawab Malik पर हमलावर हैं और Nawab Malik की पोल खोल रहे हैं कि किस तरीके के घोटाले उनकी तरफ से किए गए हैं। फिलहाल mohit काम्बोज जो कि BJP के युवा नेता हैं, वो लगातार Nawab Malik पर हमलावर हैं। Nawab Malik को लेकर तमाम बड़े दावे mohit kamboj की ओर से किए गए हैं और अब जब Nawab Malik ने ये दावा किया है कि सरकारी मेहमान उनके घर पर आने वाले हैं, तो उन्होंने ये कहा है कि 135 करोड़ के बैंक धोखाधड़ी मामले में Nawab Malik के सहयोगियों पर ED के छापे पड़ रहे हैं। Faraj Nawab Malik Union Bank of India के धोखाधड़ी में निदेशक और साजिश करता है। इतना ही नहीं, mohit kamboj की ओर से लगातार ये दावा किया जा रहा है कि अगला नंबर महाविकास अघाड़ी सरकार में जेल जाने का Nawab Malik का ही होगा। मियां Nawab Malik जेल जाएंगे, ये भी लगातार mohit kamboj कह रहे हैं। हालांकि इससे पहले mohit kamboj कई चुनौती Nawab Malik को दे चुके हैं। Nawab Malik जिस तरीके से लगातार बर्थ सर्टिफिकेट Sameer wankhede का मांग रहे थे, हाल ही में mohit kamboj की ओर से एक वीडियो जारी कर दरअसल Nawab Malik से उनका बर्थ सर्टिफिकेट मांगा गया था कि Nawab Malik सार्वजनिक रूप से अपना बर्थ सर्टिफिकेट दिखाएं, क्योंकि उनका बर्थ सर्टिफिकेट कहीं भी नहीं मिल रहा है। तो ऐसे में mohit kamboj ने एक बार फिर Nawab Malik को घेरा है और ये पूछा है कि Nawab Malik अपना बर्थ सर्टिफिकेट आखिर क्यों नहीं दिखा रहे हैं। उन्होंने लिखा है कि क्या मियां Nawab Malik का बाप बांग्लादेशी है क्या? ये सवाल भी mohit kamboj की ओर से दागा गया है। दरअसल इस आरोप प्रत्यारोप की वजह बिल्कुल साफ है, क्योंकि Nawab Malik सबसे पहले mohit kamboj को उन्होंने घेरा था जब आर्यन खान क्रूज ड्रग मामला सामने आया था। Sameer wankhede के साथ मिलीभगत करके किडनैपिंग के आरोप जो है वो mohit kamboj पर लगाए गए थे, जिसके बाद mohit kamboj ने Nawab Malik के खिलाफ एक या दो नहीं बल्कि चार मुकदमे दर्ज कराए थे और उसके बाद से लगातार mohit kamboj Nawab Malik पर हमलावर हैं, Nawab Malik की पोल खोल रहे हैं, उनके परिवार की पोल खोल रहे हैं कि किस तरीके से सिर्फ Nawab Malik ने जमीन घोटाला नहीं किया है। वक्फ बोर्ड जमीन घोटाला सिर्फ जिसमें ED जांच कर रही है वही नहीं है, बल्कि इसके अलावा फिर चाहे वो कुर्ला में खरीदी गई जमीन हो जो दाऊद के गुर्गों से खरीदी गई है, और इसके अलावा फराज Nawab Malik जो कि Nawab Malik के बेटे हैं वो जिस तरीके से कंपनियों के डायरेक्टर बने बैठे हुए हैं और यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में ये 135 करोड़ रुपए का फ्रॉड है जिसमें उनका नाम भी सामने आया है, जिसमें ED लगातार छापेमारी कर रही है। तो हो सकता है कि आने वाले वक्त में फराज Nawab Malik की तलाश में ED Nawab Malik के घर पर भी दस्तक दे और शायद यही वजह है कि Nawab Malik इतने ज्यादा डरे हुए हैं और इस तरीके का ट्वीट बौखलाहट में, छटपटाहट में उनकी तरफ से एक के बाद एक किया जा रहा है। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले पर क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।